चली तो समझ में आगे कैसे उत्राखंड PCS का कैसे क्या करना है कैसे क्या नहीं है ठीक है तो स्टार्ट करते हैं ठीक है उत्राखंड पहली किलास है उत्राखंड की रेइस्टर वगेरा लेके आए हो कैसे आज है लेके आए तो अच्छा है और नहीं लेके आए तो घर उसको पहले एक introduction कि लास उत्तराखंड की ठीक है उत्तराखंड तो सबसे पहला काम देखो किसी भी राज्य को पढ़ना है तो सबसे पहला काम है एक लिस उस राज्य के जिलों के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कितने-जिले हैं कैसे क्या है और एक लिए उत्तराखंड का मैब बनाना आपको आनाँ चीए उत्राखंड का मानचित्र कैसे करने में लग बार सम्झा चुका हूं हुँ ठीकैं तो एक बाय करते है हम लोग लोगव Oke करना एक बार रफ पर एक बार फेयर पर तो सबसे पहले क्या करना ठीक है मुझे लगता है कि एल पर मत बनाना रफ ये लग पर लृट थैकर त्याहर करी करोanız रफबर कितने लोगों से आता है अभी उत्राखंड का मैब बनाना वो बना सकते हैं लगवग एक और दो तीन चार बना लेता हूँ ठीक वोही तरीका या अपने तरीके से हाँ मैंने से गाया था ना एक तरीका ठीक है चलिए आपने क्या करना है एक सी बनाना है और वो सी थोड़ा सा टिल्ड होके बनाना है यानि वरताब क्या हल चाल भाई ठीक है यह ऐसे न बना करके यह आपको कैसे बनाना है ऐसे बनाना है ऐसे 1 C हलका सा इस कॉरनर की और ऐसे यार सुनके बड़ा अजीब लगा कि नहीं हुआ क्या मतलब तुम्हें क्या लग रहा है क्या हुआ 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 अब मेरे को भी यह एसे लग रहा है कि लाश्ट वाले पेपर में क्वालिफाई नहीं हुआ हुआ मेरे को भी ड़र था उस बता है अज़ बीस नंबर का भी मुस्किल बढ़ गया था नहीं मेरा भी अच्छा नहीं गया था मैथ का वेपर मुझे भी ड़र था मैं तो उसे बोल भी रहा था क्यों हाँ नहीं मेरा भी अच्छा नहीं गया था लेकिन मेरा इथिक्स बहुत श्ट्रॉंग था ना हाँ लेकिन इथिक्स मेरी बात समझीए मैंने अस्सी किया होगा तो अस्सी में हो सकता है कि मैंने 55-50 खीच लिया हो तो मैथ में 30-40 तो मिली गए होंगे हाँ मतलब मैथ किया था लेकिन उतना सैटिस्वाई करने वाला पेपर नहीं गया था मेरा मैथ का जितना जाना चाहिए था यह था बागी सब्सक्राइब मुझे बहुत बोलगा उम्मीद थी ना मुझे तुम लोगों से हैं इस बार मैथ ही मैने हटवाया है मैथ हट गया इस बार बढ़िया बात यह है तो खेर मुझे पूरी उम्मीद थी कि तुम लोगों का ना दो तीन बच्चे ऐसे पूरी उम्मीद थी मेंस निकलेगा इनका और मैं बताओ तुम रिजल्ट का वेट करो तुम हकीकत बात बता रहा हूं तुमारा यही रुका होगा लाश वाला पेपर क्योंकि जी एस तो पेपर देने के बाद हम सब लोग बड़े खुश थे कि हमारे बढ़िया हुए बस एक का दुख था लाश्ट वाले का इसमें मैं था वह था लेकिन खेर कोई नहीं इस बार मैं थट गया इस बार एक तजुर्वा काम आएगा ठीक है तुमारे लिए बहुत बढ़िया है अ अपोर्चनिटी तुम्हें ही पता है कि उत्राखंड से बहतर अपोर्चनिटी और कोई ही नहीं जितना इजी हैं चीजे बहुत इजी हैं आप यकीन मानिए आप टार्गेट बनाएंगे तो कर सकते हो क्योंकि ज्यादा कंपडिशन नहीं है और जो उत्राखंड के लोग है aos उनके लिए तो यह मानो कंपडिशन ना के बराबर है अगर बो किसी है रीजर्वेसन में है तब यह महिलाएं हैं लिए वह फाइदा है चलिए तो एक सी बनाया आपने यह बना अब सी बनाने के बाद कि आपने एक बनाना है नीचे एक फ्रयाइंग पैन फ्रयाइंग तो ऐसे एक frying pan होना help अभी आपने क्या करना था ये जो फ्रैंग पेन है इसको पकड़ने वाला एक हत्ता बनाना है वेसिकली थोड़ा सा बड़ा इतना बड़ा जितना बड़ा ये लगफख नीचे की साइड है तो लगफख उतना बड़ा इस तरीके से जैसे ये पीछे हत्ता था तो एक मुड़ा हुआ इस तरीके से एक हैंडल ये ऐसे ये ट्रीक आपको ध्यान भी रखनी है आपको मेंस अगर आपको देने का मोगा मिलेगा तो दो-चार कोश्चन में बनाना है ये डाइगराम उससे पता चलता है कि तुम उत्तराखंड के हो और जब एक्जाम दर को पता चलेगा तुम उत्तराखंड के हो तो वो आपको थोड़ा सा समझेगा कि हाँ ये रूतराखंड का है तो इसको थोड़े नंबर ज़्यादा मिलने है चीए इसलिए डाइगराम बनाना बनता है ठीक है ये बन गया अभी यहाँ पर क्या बनाना है उपर की और एक सींग सा बनाना है ऐसे हो गया अभी सेम देखो इसी डिरेक्शन में ऐसे आना है और इसी डिरेक्शन में नीचे आके यहाँ पर मिला देना है यानि ऐसे आयना है यहाँ और यहाँ पर ऐसे आके फिर इसको ऐसे यहाँ मिला देना है ठीक है एक सि बनाय था एक ऐसे फ्रैंक पने था फिर एक हैसे हैंडल बनाय था फिर महां से आके ऐसे इसला इसना मिला दिया है तीन चारी स्टेफ है बहुत जादा मुस्किल नहीं है ठिक हो गया अब यह यहां पर आपको दो डिश्टिक निकल रहे हैं सोरी मेरे मुझे राज्जे निकल रहा है यह एक यह और एक यह निकल गया और एक यह निकल गया जो यह बड़ावाला निकला है क्या नाम है इसका इ और नैनी ताल के जश साइड में हैं चंपावत्थ ठीक है लिखवाओं का बात में अभी आप ऐसी N या C लिख लो उससे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो CM लिख दू में इसे चंपावर ठीक है क्लियर है अभी क्या है इन दोनों डिश्टिक को आपस में एक डिश्टिक एक पट्टी के रूप में ऐसे जोड़ रहा है एसे पट्टी के रूप में नीचे से इसे जोड़ रहा है और एक इनको उपर से इस तरीके से उपर से जोड़ रहा है टोपी की तरा जो नीचे से है ये वाला ये नीचे वाला ये है USN जिसे बोलते हैं उधम सिंग नगर उधम सिंग नगर और जिसमें उपर से कवर किया है, यह है अलमोडा, A-L-M, अलमोडा, ठीक है, समझे मेरी बात को, कुछ नहीं किया, यहां पर यह, एक यह बनाया, और यहां से मिलाने के बाद, ठीक है, बेटो, यहां पर, थोड़ा कोशिस करो, टाइम से आ जाओ, उत्राखन बन जाता अभी तक, तो परोसना भागी है, बस, क्योंकि, फिट से मैंने कहा, अगर PCS का सले, बस निफटाना यह था, सली किसे तो फिर करना पड़ेगा उसको टाइम से, तो यह कौन सा होगे, अलमोडा, यह, उदम सिखने कर, ठीक है, अभी अलमोडा से, दो, लाइने आपको उपर की साइड खीच नहीं है, अलमोडा से, खीच गई, दो, ठीक है, अब, सुनते रहे ना, जो मैं बता रहा हूं, यह दो खीचने के बाद कुछ नहीं करना, इसके सेंटर से, एक लाइन, यहां लेके आनी है, आवी, इसके यहां से, एक लाइन, हरी दुआर के सेंटर में लेके आनी है, आगी, अब, यहां से, एक लाइन, यहां मिलानी है, समझ यह मैं जो दुबारा से बता रहा हूँ मैंने कुछ नहीं कर रहा है यहां से दो लाइन बनाई है एक लाइन मैंने यहाँ एक लाइन यहाँ से यहाँ एक लाइन यहाँ से यहाँ अभी जो नए आये हो अभी दुबारा से मैं बनावाओंगा तब देखना एक बार समझने को तीन लाइन इसी है यहाँ से सीधा इधर फिर इसके यहाँ से पकड़के इधर और इसके यहाँ से पकड़के इधर के लिए अब यह दो लाइने जो एक हमने यहाँ यह बीच वाला बोक्स बना है इसमें यहाँ पर एक छोटा सा जिला है यहाँ पर बहुत जादा बड़ा नहीं है छोटा है जनसंक्या के अधार पे तो सबसे छोटा है और इसका नाम है रुद्र प्रियाग यह और डी पी लिख दे रहा हूं मैं रुद्र प्रियाग रुद्र प्रियाग ठीक है रुद्र प्रियाग ठीक है यहाँ पर अब देखो यह जो ऊपर के आपको तीन दिखाई दे रहे हैं यह उपर वाले तीन इसमें जो यह वाला आपको दिखाई दे रहा है सबसे इधर वाला यह ये है उत्तरकासी ठीक है UK लिख दे रहा हूँ UKS उत्तरकासी समझ जाओगे आप उत्तरकासी और ये वाला जो इधर वाला है ये है चमॉली CHM लिख दूँ चमॉली चमपा बात मैं समझ दा है चमॉली और ये जो है ये है पिथोडा गाड़ ये तीन आपको याद रख रहे हैं कि सबसे ऊपर ये जो ऐसे थोड़ा सा लंबा है ये है उत्तरकासी बीच में जो है वो है चमॉली बीच में है समझ देना कि चमेली है और बीच में बैठा रखा है उत्तरकासी ने और पिथोडा गण ने चमेली को तो यह चमौली है और यह है आपका पिथोड़ा गड़ ठीक है अब आते हैं यहां पर यह है गड़वाल यह पूरा भाग गड़वाल है गड़वाल के दो पाइट हैं ये है टिहडी गडवाल, इसका नाम है टिहडी गडवाल और इसका नाम है पोडी गडवाल, इसका नाम है पोडी गडवाल, पोडी गडवाल, और एक बचा, क्या होगा ये, क्या, देहरादून, ये क्या होगी, राजधानी यह है राजधानी कौन सा बजगिया बागेश्वरा मनवाता हूँ पहले इसे बनाओ दिखो तो पहले इसे बनाओ यह जैसे आपने यहां रुदर प्रियाग बनाया सेम यहां पर ही पिथोड़ा गर्ड़ चमिली के बीच में यहां पर क्या है वागेश्वर वागेश्वर ठीक है वागेश्वर रप्पे मनाया ना भी ठीक है कोई बात नहीं अभी एक बार रप्पे और बनाओ लेकिन डाइग्राम बनाना है रप्पे, छोटा बनाना ज्यादा बढ़ानी क्या करना था, सबसे पहले एक C, तिर्चा, तिल्ड इस तरीके से इधर, एक C बनाना है, ठीक है, इधर नीचे एक बनाना है फ्राइंक पैन, चाय बनाने वाला, फ्राइंक पैन, देखो यह ऐसे बनता है ना, ऐसे फ्राइंक पैन होता है, तो वैसे उसके नीचे एक फ्राइंक पैन बनाना है, बन गया फिर इस फ्रैंक पैन को पकड़ने वाला एक हत्ता ऐसे मुड़ा हुआ उतना ही बड़ा जितना बड़ा ये है उतना ही बड़ा एक हत्ता पकड़ने वाला बनाना है बन गया? बना गया? ठीक है फिर यहां से एक ऐसे सिंग बनाना है सिंग बना और फिर यहां से इसको ऐसे आके सेम इसको यहां पर ऐसे मिला देना है इस्टैप याद दूए न, कैसे दूए फिर एक देस यह हो गया, नाम बताओ यहवाला नेहनिताल, यहवाला चमपावथ ठीक है तो एक देशी ये निकल गया एक ये निकल गया ये वाला हरी नरी ताल हो गया ये वाला चमपावाद इन दोनों को एक को नीचे से कवर कर रखा है एक ने जिले ने और एक ने उपर से कवर कर रखा है नीचे वाले का नाम उधाम से कि नगर इसका नाम अलमोडा ठीक है फिर क्या किया था हमने फिर हमने यहां से दो लाइन उपर खीची थी ऐसे याद है दो लाइन उपर खीची थी फिर एक लाइन हमने यहां से यहां एक यहां से यहां से यहां से यहां से यहां मैं फिर से बत तहेंदाल दिया था एक दिश्टिक चोटा सा और एक दिश्टिक हम ने यह निकाला था तो यह कौन सा अरकाफ है कि नहीं. अब यही डाइग्राम आपको «Fear» पर बनाना है, «Fear पर». लेकिन एक चीज धियान दagना है, जैसे बहुत, ऐसे नहीं बनाना की बिर्कुल C – लहाआके बनाना है, हालका बलखाते हुए. कैसे मैं बताता हूँ Mr. से बनाना है, देखो आप. ना ही ऐसे बनाना है ऐसे भी नहीं बनाना आपको कैसे बनाना है? देखो ऐसे A, ऐसे A, ये ये हो गया C इस टाइप से मतब दो C जो बनाना है वो थोड़ा सा उस टाइप से बनाना है A ऐसे करके समझ रहो ना? येसे C Clear? फेर उस पर बना रहे हो ना फेर पर ठीक है, जी ऐसे बनाना है, अब बनाईए, एक बार ट्राई कर लो, रब पर बना के, इसके बाद नीचे क्या है ये, ये भी ऐसे करके थोड़ा सा, हाथ ऐसे लगना चाहिए, जी से पी के चला रहे हो, ठीक है, ऐसे, ये, एक फ्राइक प पहला ये एक हट्ता ठीक है फिर यहां पर ये एक ऐसे सींग ठीक है और फिर यहां से ऐसे आके ये ये ठीक है इसके बाद आपको बता है इधर एक कौन सा है और ये चमपा बाद और इधर से ये कबर कर रखा है नीचे से ये कौन सा है उधम सिंग नगर यहां पर ये उपर की साइड ये कौन सा है अलमोड़ा यहां से ये इधर साइड में कौन सा है पिथोड़ा गड़ ये कौन सा है समोली यहां से ये ठीक है यहां से ये बेहरा दोन यहां से ये अच्छा यहां से ये बीच में छोटा सा और यहां से एक ये कि बुक्ति एक हैं ऊत्रहुंन आफिर मैं उथान्गinku रभकेन को इने साइड अफिरी उपर से चलते जैसे बनाया ज़ेता जाधे रहेगा ये स्क्राव्बर ऑस यृफर पर आपको रिखाई कि साहरा है एकामबर पर यह कौन साल है हरी दोवार ठीक है, फिर हमने second number पे कौन सा बनाया था ननिताल और third number पे चंपवर्थ और फिर four number पे five number पे almoda, six number पे seven number पे eight nine 10, टिहरी गडवाल 11, ठीक है 12 13, कितने जिले हैं 13 जिले हैं, तो पहले बहरीदवार है दूसरे पे ननिताल है तीसरे पे चंपवत है चोथे पे उधम सिंग नगर है US है, समझ जाना पाचवे पर अल्मोडा है अल्मोडा चटे पर पिथोरा गड़ है साथवे पर चमोली है आठवे पर उत्तरकासी है उत्तरकासी नाइन नंबर पर देहरा दून है दस पर तीहरी गड़वाल है तीहरी गड़वाल तीहरी गड़वाल और ग्यारा पर पोड़ी गड़वाल पोड़ी और बारा पर रुद्र प्रियाग है और तेहरा पर वागेश्वर है वागेश्वर ठीक है जी ठीक है मुझे लगता है उत्राखंड का मैप आप लोगों को सब को बनाना आ गिया होगा सब बना सकते हो किसी को डाउट पहले सबसे पहला काम है उत्राखंड पढ़ने से पहले उत्राखंड का मैप बनाना आना और उसके जिलों के बारे में पता होना है ठीक है, अगर मैं बनाना आता है तब तो बात है, तब उत्राखंद पढ़ने में मजायेगा तुम्हेँ, अभी मैं चीरा वोलूँगा कि उत्तरकासि तो आपको समझ में आ जायेगा या रहां, यहा है, ठीक है तो ये पहला काम है आपको पता होना चीए तो इसको आप नोट कर लो बढ़िया से अच्छे नोट्स बनाना सांदार ये नोट्स आपको ये धियान दगना ये नोट्स जो बना रहे हो ये पेपर के समय काम देंगे तुमारे किताबे बहुत है उत्राखंगी पढ़ने वाली लेकिन पतले से नोट्स बनाओंगा बहुत कम पेज कि जो अराम से पढ़के चले जाओ और एक्जाम में मतलब कोश्चन्स वगेरा हो जाए तो सब बना सकते हो लगवा उत्राखंगा में कोई ऐसा जो नहीं बना सकता मुझे जो क्लास में होता हो बन जाए गए बना लो गए तो कुल जिले कितरे हैं उत्राखंग में तेरा ठीक है तेरा जिले अब देखिए पहले बना लो हो गया होट कर लिया है ठीक है अब आप हरी डालिए उत्राखंड की सीमाए है हरी डालना है उत्राखंड की सीमाए अच्छा सीमा दो प्रकार की होती है एक तो जो उत्राखंड राज्ये के साथ बना रहा होगा और एक वो जो किसी देश के साथ बना रहा होगा यानि सीमाओं को हम दो भागों में बाढ़ सकते हैं एक अंतराज्ये सीमा क्या सकता हूं न तो एक अंतराज्ये सीमा और दूसरी अंतराश्ये सीमा अंतराश्ये सीमा ठीक है अंतराश्ये सीमा और एक अंतराज्ये सीमा यह लगा देना ठीक है अब देखो उत्तराखंट की टोटल सीमा जो है टोटल कुल सीमा वो कितनी है कितनी अच्छा तू छेत्रों बता रहे हो 53,480 बेसिकली आपसे कोश्चन पूछेगा वो पूछेगा आपसे चाज़तर अंतराश्ये सीमा नहीं पूछेगा वो आपसे अंतराश्ये सीमा पूछेगा जोगी 625 किलो मेटर है खेर अभी समझेए अंतराश्ये सीमा का मतलब क्या हुआ कि उत्राखंड किस-किस राज्ये के साथ सीमा लगाता है ठीक है तो देखो अंतराश्ये सीमा केवल दो ही राज्यों के साथ लगती है एक लगती है हिमाचल प्रदेश के साथ इसको ऐसे लिखता हूँ मैं ठीक है अंतराश्ये सीमा केवल दो ही राज्यों के साथ लगती है एक लगती है हिमाचल प्रदेश के साथ और दूसरी लगती है आपकी उत्तर प्रदेश के साथ उत्तर प्रदेश के साथ ठीक है अगर मैं अंतराश्ये सीमा की बात करूँ यारी किन देशों से लगती है तो इसमें भी देश आपके दो ही है एक है चीन और एक है नेपाल चीन और नेपाल और इसमें भी जो अंतराश्ये सीमा है वो आप से पूसता है टोटल कितनी लंबी है अंतराश्ये सीमा ये है 625 किलोमीटर जिसमें चाइना के साथ लगवग लगती है कितनी 350 किलोमीटर और लगवग नेपाल से लगती है 275 किलोमीटर काउंट करोगे तो 625 आएगा यानि सबसे लंबी सीमा चाइना के साथ ठीक है और थोड़ी उससे कम नेपाल के साथ दो के साथ ही लगती है सीमा अच्छा आप कई बच्चे कन्फ्यूजन में आ जाते हैं चाइना पढ़ा है तिबबत पढ़ा है तो मैं आपको बता हूँ तिबबत जो है वो पार्ट है चाइना का ही ठीक है यानि जो तिबबत है वो चाइना का ही पार्ट है तो आप उसे च चाइना के है तो चाहे तिबबत केह दो ठीक है तो एक तरीके से तिबबत जो है वो उनका ये प्रांथ है लेकिन खाली तिबबत से जो सीमा लगती है वो 300 km की लगती है बाकी 50 km की अधर इस्टेट से लगती है चाइना के तो कुल मिला करके चाइना से जो लगती है वो कितनी में बनाना है अब तो मुझे लगता बन जाना चीए कुछ नहीं करना आपने ऐसे जितनी बार बनाओगे उतना बढ़िया भाई यह ऐसे बनाना है एक सी टाइप का ऐसे करके एक फ्रैंक पैन फिर ऐसे यह यह यहां से यह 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 जितनी बार बनाओगे उतना ज्यादा सही है मेरे इसाब से आपको प्रक्टिस हो जानी चीए एक मिनिट में उत्तरा खंट का मैप बनाने की और वो एक मिनिट में बनेगा वो कब बनेगा जब आप कंटिनी बनाओगे बार बार और मैं तो खुद ही बनवा दूँगा तुमसे सो देड़ सो बार कि हर उस पे जरुत पड़ेगी बनाने की ठीक है तो यह है बताने की जरुबत नहीं है न कौन सा क्या है अब देखो यह जो है यह इंडिया के मैप में कहां पर है इंडिया के मैप में यह यहां है ठीक है इंडिया का मैं अपना बनाऊँ आप कोई खास जरुवत नहीं है यह है उत्राखंड यह यह उत्राखंड है तो अब यह वाला भाग जो है यह है यहाँ पर यह वाला भाग जो मैंने बनाया है यानि इसके इधर जो है यह नैपाल है ऊपर जो है यह चाइना है इधर जो है यह हिमाचल प्रदेश है और नीचे जो है यह उत्तर प्रदेश है मैं आपको इसमें बनवाता हूँ एप में ठीक है देखो यह यहाँ क्या है यह है नैपाल इधर है नैपाल ठीक है ऊपर है ची यहां पर ऐसे सीमा हम ऐसे कर देते हैं इसके पीस कर देते हैं यहां है छाइना यहां है नेपाल यहां है हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश और यहां पर है नीचे उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश ठीक है इधार है हिमाचल प्रदेश नीचे है उत्तर प्रदेश ठीक है उपर है चाइना इधर है नेपाल अभी आप मेरे को ये बताईए आपको क्या लगता है कि चाइना से किस-किस की सीमा लगती है चमॉली और कोई मतलब ही नहीं है न बताने का आपको तीन उपर के बता हैं तो किलियर हो गया यानि चाइना से सीमा जो लग रही है वो किस-किस की लग रही है एक तो लग रही है उत्तरकासी, कोमा चमोली, कोमा पिथोडा गड़, पिथोडा गड़, ठीक है, अच्छा मैं नेपाल के बारे मैं अगर बोलू तो, कोमन सेंस लगाओ, कौन कौन सा इधर बनाया हमने, चमपा बत बनाया, ठीक है, उधम से की नगर पहुंच गया, और अबर से अगर देखो, तो पिथोडा गड़ हो गया, कोमा, चमपावत हो गया, है की नहीं, चमपावत, कोमा, उधम सिंग नगर, यह ऐसे पूछ रहा है, कि लिए, अगर मैं कहूं, उत्तर बर्देश से किस कि सीमा लगती है, तो आपने ये लाइन किस की खीची है, देहरा दून, देहरा दून, कोमा, फिर बताओ आगे, हरिदवार है की नहीं, खुद बताओ, हरिदवार है, आगे, पोड़ी, पोड़ी है, ठीक है, आगे बताओ, देखो, आप उधम सिंग नगर तो है, लेकिन हलका सो देखो, यह नैनी ताल है, बस यह धिहान लगना है आपको, नैनी ताल के सीमा भी लगती है, नैनी ताल और कोमा, यूएस, एन, तो कितने रजिऊ से सीमा लगती है, उत्रप्र देख की, कितने डिष्टिक से सीमा लगती है, पांच डिष्टिक, देहरा दुन, हरिद्वार, पोडी, नैनी ताल, अपोलो, अधम सिंग नगर, क glucose है, औ उत्तर कासी और नीचे देहरा दौन देहरा दौन ठीक तो ये कुछ सीमाएं है लेकिन इसमें सबसे इंप्रोडेंट बात जो है वो तादू में जो सबसे लंबी सीमा है वो ये वाली है कितने किलोमेटर की है ये है तीन सो तीन सो पचास किलोमेटर की चो ये वाली सीमा है ये ये कितनी है दो सो पिच्छत्तर किलोमेटर ये किसके साथ लग रही है नेपाल के साथ टोटल अंतराश्टी ये सीमा रेखा जो है तीन सो पचास पिलस दो सो पच्छत्तर is equal to 625 किलोमेटर ठीक है उत्तर प्रदेश के साथ कितनी लंबी है इमाचल के साथ कितनी लंबी है कोई मतलब नहीं है ना कभी पूछा ना पूछेगा ठीक है अंतराश्ट्य सीमा पूछ सकता है किसके साथ है अब यहां से कुछ factual question बनते हैं जो important है factual data जैसे क्या कौन सा जिला ऐसा है जिसकी सी gonna sau- winner रोहीं है चाइना से भी लगती है और नेपाल सेविलगती है कौन truth रोगा थोड़ा एंद दूसरा ए ऐसा उत्राखेन का कौन सा जिला है जो सबसे लंबी अंतराश्टिय सीमा बनाता है तो आप देखो सबसे लंबी आपको का यह यह नहीं मना रहा है इधर से ये इधर से भी बन रही है और पूरी इधर से बन रही है तो कोन मनाता होगा हाँ तो नोट डाल के कुछ खेक्ट लिखिया लिख्यहां अप। इंपोर्डेंट नोट डालिये और कुछ खेक्ट लिखिये नोट डालके कुछ fact लिखिए नोट डालके कुछ fact पहला fact पिथोडा गड़ पिथोडा गड़ चीन वे नेपाल दोनों से सीमा मनाता है चीन वे नेपाल दोनों से सीमा मनाता है अच्छा अब मुझे बताओ तो मुझे इस data को लिखवाने की जरुवत नहीं है ना कोन किस से सीमा मना रहा है किलियर हो गया है diagram में तो मुझे लिखवाने की जरुवत नहीं है आप diagram पढ़के और तब exam में जाना आप सोच रहे हैं कि मैं लंबी theory पढ़ाऊंगा फिर syllabus बहुत लंबा चला जाएगा मेरा क पॉइंट लेकिना सबसे लंबी अंतराष्ट्य सीमा पिथोड़ागड़ ही बनाता है सबसे लंबी अंतराष्ट्य सीमा पिथोड़ागड़ ही बनाता है पिथोड़ागड़ ही बनाता है पिथोड़ागड़ ही बनाता है पिथोड़ागड़ ही बनाता है ठीक है भाई अभी मेरे को मैं अगर इसको हटा दूँ तो बताओ हिमाचल प्रदेश से उत्राखंड के कितने जिले सीमा साजा करते हैं कौन कौन से उत्तरकासी और देहरा दू ठीक है नैपाल से कितने जिले सीमा बना रहे हैं तीन कौन कौन से पिथोड़ागर चंपावद अगर चीन के साथ कितने बना रहे हैं तीन कौन कौन से उत्तरकासी चमौली की थोड़ागर उत्तरब्रदेश के साथ कितने बना रहे हैं पांच कौन कौन से देहरादून हरीदवार पॉड़ी नैनिताल उधम से थोड़ा सा नैनिताल भी है ठीक है अभी मैंने बताया आप पैसे देखोगे, तो थोड़ा सा यहाँ पर, यह ने निताल भी है, किलियर है, नेक्स्ट, अब है, उत्राखंड का छेतरफल कितना है, यह भी कई बार पूछ लेता है, उत्राखंड का छेतरफल, ठीक है, तो यहाँ से एक दो कोश्चन आ जाते हैं, हाला कि यह छेतरफल ने, तरेपन हजार, चाड़ सो, तेरासी, किलोमेटर स्कॉायर, यह भाई थोड़ा सा याद रख लेता है, यह ऐसे ही पूछ लेता है, लेकिन आप कोश्चन यहाँ से यह भी पूछ लेगा, क्या, यह कि यह भारत के कुल छेतरफल का कितना परसेंट है, यह भारत के कुल प्रतिसत है तो कितना है भारत के कुल छेत्र का कुल छेत्रफल का कुल छेत्रफल का कितना है बताओ नहीं 1.69% ठीक है अगला कोश्चन ये आता है कि उत्तरखंड 28 राज्जियों में छेत्रफल के अधार पे कौन से नमबर पर आता है कौन से नमबर पर आता है 27 वे पर वो तो बनने का अधार है 27 नमबर का बना था छेत्रफल के अधार पर कौन सा है उनिस्वा है या ठारवा है उनिस्वा हो गया ते लंगाना पहले ठार था और जनसंग्या के अधार पे जनसंक्या के अधर पर कौन सा होगी है क्यों कि पहले क्या था पहले तेलंगाना जो है वो नहीं था पहले वो अंध्रदेश का भाग था अब जो तेलंगाना बना तो वो क्या हुआ आपका जब अंध्रदेश से अलग हुआ ये तो उसके बाद में तेलंग आना तो एचली उत्राखंड से तो बड़ा ही है ना उत्राखंड का इस्थान एक-एक पीछे फिसल गया लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि पहले इसका इस्थान जो था वो सै सत्रुवा था और वो फिसल के थारवा हुआ है जहां तक छेत्रफल में कुत्राखंड का चलो पहले ये नोट करो फिर मैं बताता हूँ आपको भारत के कुल छेत्रफल का 1.69% ठीक है कौन सा दिखा रहा है 19 वा लिख ले ना इसको तो एक्जेक डाटा नहाई वाला पूछेगा पुराना नहीं पूछेगा अगला लिखना क्या अगला पॉइट 28 राज्यों में चेत्रफल के आधार पर चेत्रफल के आधार पर आधार पर इस्थान तो इसमें दो बात याद लखना क्या तेलंगाना बनने से पहले कौन सा था अठारवा ठीक है लेकिन तेलंगाना के बाद तेलंगाना बनने के बाद बनने के बाद अच्छा एक चीज़ सुनो यार सुनो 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 तेलंगाना बना है ठीक है जम्बू कस्मीर खतम भी तो हो गया तो आंसर अठार रही होगा ना फिर आप ये भी तो consider करिए न बही 18 से 19 हो गया था मैं agree करता हूं लेकिन जम्बू कस्मीर भी तो खतम हो गया तो हम इसे ऐसे लिखते हैं तेलंगाना बनने के बाद 19 वा ठीक है एक पॉइंट और क्या जम्बू कस्मीर समाप्त होने के बाद समाप्त होने के बाद फिर से कौन सा हो गया एक्ठारवा एक्ठारवा ये भी तो जम्बू कस्मीर भी तो खतम हो गया ना दुवारा से उसकी वही पोई सनागी लोटके चलिए तो 28 राज्यों में छेत्रफल के अधार परिस्थान एक्ठारवा है तेलंगाना बनने के बाद 19 हो गया था क्योंकि वह पिछल गया था लेकिन जम्बू कस्मीर समाप्त होने के बाद फिर से क्या हो गया है एक्ठारवा ये बात किसी को समझ में नहीं आई तो मेरे को बताओ आगी है ना पर 28 राज्ये थे तेलंगाना बन गया 29 हो गय अब तेलंगाना चुकि बड़ा था उत्तराखंड से तो उसका नंबर पहले आ जाएगा उत्तराखंड से तो ये 19 में पहुँच गया लेकिन अब जम्बू कस्मीर भी तो उपर से एक खतम हो गया तो फिर से वह अठार में पहा गया तो इसलिए कौन सा इस्थान है आपका अठारवा क्लियर है एक कोश्चन ज सब जिलो के छेत्रफल याद कराऊंगा लेकिन वो मैं पॉल्टी में काम करूंगा पहले दिन इतना वड़न नहीं डालूंगा अभी तो थोड़ा थोड़ा जान जाओ कोई पूछने लेकर उत्राखंड बढ़ रहा है तो ठीक है यार सबसे बड़ा जिला कॉमा सबसे सबसे छोटा जिला सबसे छोटा जिला ठीक है तो अब खुद देखो इसमें कौन सा है सबसे बड़ा कौन सा लग रहा है चमोली पिछोड़ नहीं लग रहा है तो यहीं का निफिजर में रहता है कुछ 15-16 किलोमेटर का अंतर है अगर पूछे क्योंकि आयोग ने इसका अं कि इस यहां जिश्यक है चाईना और पिफोड़ा कड़ के बीच में अगर उसको आप सामिल कर लेते हो तो पिफोड़ा कड़ बड़ा हो जाता है लेकिं डिस्पुट्ट है इसलिए अगर वही उसको अगर हम अपने में नहीं मानते है तब वह चमोली बड़ा है सबसे यह है चंपा वर्थ इनकी यार स्लाइड भी डालते रहना यह काम है तुम्हारा यार स्लाइड भी निफ्टाते रहना चीक है चलिए फिर टाइम से निफ्टाते रहेंगे अज़ा कोसिस ये करना मैं भी यह करूँगा मैंने भी आज से अपना